तो हाय दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Daily Fatafat News में। आप देखने वाले हैं आज की दिन भर की top 20 NEWS. तो आइए चलिए देखते हैं top 20 NEWS सिर्फ Daily Fatafat News चैनल पर। madhyapradesh में आगामी उपचुनाव को लेकर कांग्रेस ने नौ विधानसभा सीटों के लिए अपने प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है। हालांकि इन उपचुनावों की तारीख का ऐलान अभी नहीं हुआ है। माना जा रहा है कि चुनाव आयोग उनतीस सितंबर को इन चुनावों की तारीख की घोषणा कर सकता है। बिग बॉस की एक्स कंटेस्टेंट और पंजाबी एक्ट्रेस हिमांशी खुराना को हुआ कोरोना, पोस्ट कर बोली, किसानों के प्रोटेस्ट में गई थी। जब से सुशांत सिंह राजपूत की मौत हुई है तब से इस केस में नए नए मान सामने आ रहे हैं। कई बॉलीवुड हस्तियों के नाम सामने आ रहे हैं। सुशांत की आत्महत्या के बाद एनसीबी के द्वारा हो रही जांच में पाया गया कि बॉलीवुड के कई बड़े एक्टर और एक्ट्रेस ड्रग्स में लिप्त हैं। इसमें सुशांत की मैनेजर दिशा सालियान की मौत भी एक रहस्य बनती जा रही है। हालांकि सीबीआई को दिशा की मौत की जांच की मांग की जा रही है। सुशांत की मैनेजर दिशा सालियान को मौत से पहले बेडरूम में किया गया था टॉर्चर। खबर ड्रग्स केस की है। एनसीबी ने कोर्ट को बताया कि जांच में साथ नहीं दे रहे हैं क्षितिज प्रसाद। शुक्रवार और शनिवार को क्षितिज प्रसाद से एनसीबी ने पूछताछ की, जिसके बाद शनिवार शाम उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। आज क्षितिज की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोर्ट में पेशी होने जा रही है। क्षितिज को इस पेशी से पहले मेडिकल टेस्ट के लिए ले जाया गया है। अब आगे क्या होता है तो समय ही बताएगा। इंडिया चाइना रिफ्ट, भारत ने लद्दाख में तैनात किए टी नाइन्टी और टी सेवेंटी टू टैंक, चालीस डिग्री में भी दुश्मनों को सिखाएंगे सबक। खबर रामपुर से है। आजम खान का करीबी हेड कांस्टेबल धर्मेंद्र चौहान गिरफ्तार, सरेंडर करने पहुंचा था अदालत। दुर्गा प्रतिमा की अधिकतम ऊंचाई छह फीट और पंडाल का साइज भी तय किया, विरोध करने पर लाठीचार्ज। भोपाल में दुर्गा उत्सव की गाइडलाइन का विरोध उग्र हुआ, पुलिस ने बल प्रयोग कर शांत किया सभी को। जेईई एडवांस की परीक्षा आज 27 सितंबर कंप्यूटर आधारित सीबीटी मोड से संपन्न हुई। जेईई एडवांस में पेपर वन और पेपर टू होते हैं और दोनों अनिवार्य होते हैं। सुबह नौ बजे से बारह बजे तक पेपर वन की परीक्षा हुई, जबकि दोपहर ढाई बजे से शाम साढ़े पाँच बजे तक दूसरे पेपर की परीक्षा हुई। पेपर वन पर बोले छात्र, मैथ्स रही कठिन और केमिस्ट्री आसान। समुद्र में चीन को साफ संदेश, ऑस्ट्रेलिया रूस के बाद जापान ने भी भारत संग मिलाई ताल। राजस्थान में टीचर भर्ती में आरक्षण की मांग, चार दिन से हिंसक प्रदर्शन, उपद्रवी पहाड़ियों पर जमे हैं, हाईवे पर पत्थर बिखराए, कॉलोनी में खड़ा वाहन फूंका, तीन हज़ार तीन सौ के खिलाफ केस।
पूर्वांचल में अतीक अहमद और मुख्तार अंसारी पर कार्रवाई करने के बाद वेस्ट यूपी में योगी सरकार का शिकंजा, जेल में बंद सुनील राठी के तीन मकान कुर्क, एक गाड़ी सीज। फडणवीस-राउत की मुलाकात के बाद अब महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे से मिले शरद पवार। मुख्यमंत्री की रोटियाँ ठंडी होने पर अधिकारी की आई शामत, मामला गरमाने पर निलंबित अफसर बहाल। शिवराज सिंह चौहान ने कहा, वह एक साधारण इंसान है और उन्हें सूखी रोटियाँ खाने में भी कोई गुरेज नहीं है। उन्होंने कहा कि ऐसे में उन्हें उचित नहीं लगता कि उनके भोजन के कारण किसी अधिकारी के खिलाफ अनुशासनात्मक कदम उठाए जाएँ। इधर madhyapradesh उपचुनाव को लेकर सरगर्मी तेज हो गई है। भाजपा ने कांग्रेस पर करारा हमला किया है और राहुल गांधी, प्रियंका गांधी को आड़े हाथ लिया है। आगामी उपचुनाव पर भाजपा नेता जयभान सिंह पवैया ने कहा है कि प्रियंका हमारे लिए चुनौती नहीं, वो कांग्रेस के लिए पनौती हैं और हम इंतजार कर रहे थे कि यहां भाई बहन में से किसी एक के भी तो कदम पड़े, इसलिए प्रियंका के आने का भाजपा स्वागत करती है और जो uttarpradesh में उनके जाने से हुआ वो madhyapradesh में भी हो। आगामी उपचुनाव में सचिन पायलट के मोर्चा संभाले जाने पर कितनी चुनौती आएगी के सवाल का जवाब देते हुए जयभान सिंह पवैया ने कहा कि सचिन पायलट जी के दिल में भाजपा और मुंह में कांग्रेस होगा तो उनके आने से जनता गुमराह नहीं होगी। सीबीएसई यानी central board of secondary education की बोर्ड परीक्षा का पंजीकरण शुरू, देहरादून रीजन की ओर से नोटिफिकेशन जारी। ऑस्ट्रेलिया की एलिसा हीली महिला क्रिकेटर ने किया ये कारनामा, धोनी का वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा। World tourism day, Rishikesh to London 20 देशों में सैर के लिए जल्द रवाना होगी 75 दिन की बस यात्रा। सबसे प्रशंसनीय लोगों की लिस्ट जारी कर दी गई है, जिसमें अमेरिका के बराक ओबामा पहले नंबर पर, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी चौथे नंबर पर और इसके बाद भारत के अभिनेता अमिताभ बच्चन चौदहवें नंबर पर, विराट कोहली सोलहवें और शाहरुख खान सत्रहवें नंबर पर हैं। करण जौहर के सपोर्ट में जावेद अख्तर का मीडिया पर निशाना, करण जौहर की पार्टी मीडिया की दूसरी सबसे फेवरेट पार्टी।
आईपीएल का नवा मैच राजस्थान रॉयल्स और किंग्स इलेवन पंजाब के बीच में खेला गया, जिसमें राजस्थान रॉयल्स ने किंग्स इलेवन पंजाब को तीन बॉल शेष रहते और चार विकेट से हरा दिया।
अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों, अब मिलते हैं अगली वीडियो।